हेलो फ्रेंड ये मेरा फ़र्ष ब्लॉग है रिगार्डिंग टेंपल मंदीर ये जो ब्लॉग मैं सूट कर रहा हूँ ये योगे स्वर नाथ धाम है जो की बास्की नाथ से 15 से 20 किलोमेटर की दूरी पे है ये जर्मुंडी प्रखन के हरीपूर पंचायत से 10 किलोमेटर दूर के है उसी के दिग्घी गाउं में है ये देख सकते योगे स्वर नाथ धाम में यहाँ पे पूरा भीड होती है जो की दूमका जार्खन के भी बहुत से लोग नहीं जानते इस मंदीर के बारे में देख सकते योगे स्वर नाथ धाम का यहाँ पे बेनर लगा हुआ है जो की योगिस्वर्नाद धाम एक छोटी सी पहाड पे उपर सिव की मंदीर है और ये सीड़ी चड़ते हुई लोग जाते हैं मंदीर पे लोग वहाँ पे पिकनिक के लिए भी जाते हैं बहुत पूजा के बाद पिकनिक आस पास में बहुत ही अच्छा पहाड़ी है और ये व्यू है आरा भरा पेड़ पौधा जंगल है ये देख सकते हैं योगिस्वरनाद धाम का मंदीर जोकी अभी निर्मान काम चल ही रहा है बहुत सारा तो ये व्यूगिस्वरनाद धाम का में गेट पहुँचने वाले हैं हम लोग देख सकते हैं और ये व्यूगिस्वरनाद धाम लिखा हुआ है देख सकते हैं यहीं से भीतर जाने के बाद सीवलिंग है ये सीवलिंग में लोग ये गनेश ची योगे स्वरनाध धाम के में द्वार पे है इसके भीतर में सीवलिंग है जो की सीवलिंग में लोग पूजा करते देख सकते हैं यही जो भीड लगी हुई है यहाँ पे लोग सीवलिंग में जल चढ़ाने के लिए खड़े हैं अपनी बारी का इंतिजार कर रहे हैं और यह मापारवती का भी वहीं पे सीवलिंग देख सक रहे हैं सीवलिंग में जल चढ़ाया जा रहा है मैं भी वहाँ पे पूजा किया तो ये बहुत ही अच्छा मंदीर है आप लोग भी आईए आ सकते हैं तो ये योगिस्वरनाथ धाम का में मंदीर ये मापारवती का उन्हीं से जश्ट सटा हुआ है और ये फर्ष ब्लॉग है मेरा देख सकते हैं वहाँ पे अच्छी भ्यू ये यहाँ भी पूजा होती है सि नीचे बजरंगबली का और ये और भी कोई-कोई मंदीर है देख सकते हैं ये पूजा होती है योगिस्वरनाथ धाम में पूजा करने के बाद हम लोग पिक्निक के लिए आगे बढ़ते हुए देख सकते हैं कितना अच्छा व्यू है रोड से ये पहाड़ी जो दिख रहा के लिए गए हुए थे तो ये पहाड़ी बहुत ही अच्छा है करीब से देखने पे ये देख सकते हैं पहाड़ी इसी ग्राउंड में हम लोग पिकनिक के लिए गए हुए थे पूरा परिवार जो की आगे भी फोटोज में देखिएगा ये फोटोज देख सकते हैं अब आग हमारा पिकनिक करते हुए जो की बहुत अच्छा ही व्यू है आप लोग भी आईए आ सकते हैं तो कभी घूमने के लिए योगे सरना धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें